नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आप सभी का जो है ssc में स्वागत करता हूं। आज भारत के स्वर्णिम इतिहास के महत्वपूर्ण घटना के बारे में आप सभी के साथ मैं चर्चा करूंगा। वह महत्वपूर्ण घटना होगा raulat act, jaliyawala Bagh hatyakand और danda fauz, यानी उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी की यह तीन महत्वपूर्ण घटना के बारे में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा। यदि आप चाहते हैं कि उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी से पहले की भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के महत्वपूर्ण घटना के बारे में जानें तो इसके पहले जो है आपके लिए तीन वीडियो अपलोड कर दिया गया है, जिसमें उन्नीस सौ पाँच ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ अठारह ईस्वी के बीच की घटना जो है वर्णित की गई है। आप चाहे तो वहां से जाकर के देख सकते हैं। आइए जानते हैं सबसे पहले रौलेट एक्ट क्या है। हुआ यूँ कि उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी के आसपास भारत में जो है क्रांतिकारी दौर था, जगह जगह पर जो है क्रांतिकारी आंदोलन हो रहे थे। उसी समय प्रथम विश्व युद्ध भी चल रहा था और अठारह में उसकी समाप्ति भी हुई, जिसकी वजह से लोगों में आशा थी कि प्रथम विश्व युद्ध समाप्त होगा तो इंग्लैंड हमें स्वशासन प्राप्त करेगी, हमारे साथ कुछ न्याय करेगी, लेकिन ठीक उसके विपरीत होता है और रौलेट एक्ट पारित कर दिया जाता है, जिससे लोगों में काफ़ी आक्रोश पैदा हो जाती है। आइए जानते हैं रौलेट एक्ट क्या है। भारत चाह रही थी कि भारतीय क्रांतिकारी लोगों के बारे में जानें कि आखिरकार कौन क्रांतिकारी लोग हैं, कितने लोग हैं, कहाँ तक क्रांतिकारी चरण पहुँच रही है, उसको कैसे शांत किया जाए, कैसे दबाया जाएगा। अर्थात वे अपना और जो है पूर्ण रूप से शक्ति स्थापित करना चाहती थी। इसके लिए उसने क्या किया कि सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया गया, जिस कमेटी का कार्य क्या था, उद्देश्य क्या था, तो क्रांतिकारियों की कार्यों की जांच पड़ताल करते हुए उनके दमन के लिए कानून प्रस्तावित करे। केवल जांच पड़ताल जांच नहीं करना था, उसको दमन, उसका दमन करने के लिए भी प्रस्ताव देना था कि कैसे दमन किया जाएगा। इसी क्रम में सर सिडनी रॉलेट ने जो सिफारिश की उन्हें रौलेट अधिनियम या raulat act के नाम से जाना जाता है। रौलेट एक्ट को उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को लागू किया। तो क्वेश्चन पूछेगा कि रौलेट एक्ट को कब लागू किया, तो उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। एक्ट के अंतर्गत विशेष न्यायालय की स्थापना की गई। इस इनके अंतर्गत अपराधियों पर विशेष न्यायालय द्वारा मुकदमा चलाया जा सकता था, जिसमें कि तीन हाई कोर्ट के जज सदस्य थे। न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध कोई प्रावधान नहीं था। अर्थात रौलेट एक्ट के अंतर्गत जो न्यायालय बना था वह न्यायालय कोई भी लॉ कानून पारित करे, किसी को कुछ भी सजा दे, उसके विरोध में कोई आवाज़ नहीं उठा सकता था, उसका पुनः सुनवाई नहीं हो सकता था। किसी भी व्यक्ति को, ध्यान दें, किसी भी व्यक्ति को बिना वारंट के गिरफ्तार किया जा सकता था, उसकी तलाशी ली जा सकती थी। बिना मुकदमा चलाए किसी भी व्यक्ति को दो वर्ष तक जेल में रखा जा सकता था, अर्थात संदेह के आधार पर व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाता था, उन्हें सजा दी जाती थी दो वर्ष की जेल की, लेकिन उसके विरुद्ध में कोई आवाज़ भी नहीं उठा सकता था, कोई दलील भी पेश नहीं कर सकता था। इसलिए इस कानून को बिना वकील, बिना दलील, बिना अपील का कानून कहा गया। क्वेश्चन पूछेगा कि बिना कान, बिना अपील, बिना वकील, बिना दलील को किस कानून को कहा गया? तो रौलेट एक्ट को। भारतीय जनता ने जो क्या किया, इसे काला कानून कहकर आलोचना की। काला कानून के नाम से किसको जाना जाता है? रौलेट एक्ट को, ठीक है। रौलेट एक्ट के विरोध करने के लिए गांधी जी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना की। उसमें गांधी जी मुंबई में थे, वहाँ पर उन्होंने क्या किया, सत्याग्रह सभा की स्थापना की, जिस सभा के सदस्य थे जमुना लाल दास, द्वारका दास, शंकर लाल बैंकर और उमर सुमानी, बीजी हरनीमन आदि शामिल थे। सभा के सदस्यों ने शपथ ली कि अत्यंत ही सभ्य तरीके से इन बिलों का विरोध करेंगे और इस संघर्ष में सच्चाई का रास्ता अपनाते हुए किसी भी प्रकार के हिंसा से क्या रहेंगे, दूर रहेंगे। गांधी जी ने कहा था, मेरा पक्का विश्वास है हमें कष्ट सहकर ही अपनी मुक्ति प्राप्त होगा। यहाँ ध्यान देंगे, होगा नहीं, प्राप्त होगा, ठीक है। गांधी जी ने क्या कहा कि हमें कष्ट सहकर ही मुक्ति प्राप्त होगा। अंग्रेजों द्वारा, नाक की अंग्रेजी द्वारा जो है गाए गए सुधारों से वह क्रूर शक्ति से इस्तेमाल करते हैं, जबकि हम आत्मा की शक्ति इस्तेमाल करते हैं। 6 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को गांधी जी के अनुरोध पर देश भर में हड़ताल का आयोजन किया गया, उपवास रखा गया। हालांकि पहले यह डेट था तीस मार्च को, लेकिन आगे बढ़ा करके इसको जो छः अप्रैल रखा गया। लोगों में डेट की गलतफहमी की वजह से कई जगह जो है ज्वालामुखी का विस्फोट हो गया, लोग अंग्रेज़ों का विरोध करने लगे। होता क्या है, उस विरोध को, उस क्रांतिकारी चरण को गांधी जी सोचते हैं कि जा कर के शांत किया जाए। इसके लिए वो चाहते हैं कि दिल्ली और पंजाब जाया जाए, लेकिन दिल्ली में प्रवेश के प्रवेश प्रयास में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इनकी गिरफ्तारी से देश भर में आक्रोश बढ़ गया। गांधी जी को मुंबई ले जाकर रिहा कर दिया गया। पंजाब के लोकप्रिय नेता डॉक्टर किचलू और डॉक्टर सत्यपाल को गिरफ्तार कर लिया गया। अब होता क्या है, डॉक्टर किचलू और सत्यपाल की गिरफ्तारी आग में घी डालने का काम करती है। लोग इसके विरोध प्रदर्शन में 10 अप्रैल को बाहर निकलते हैं, रोड पर शांतिपूर्ण जुलूस निकालते हैं, जिस, जिसमें क्या होती है, पुलिस गोली चलाना शुरू कर देती है, जिसमें कुछ प्रदर्शनकारी मारे गए। और होता है क्या, स्थिति बहुत ही उस समय भयावह हो जाती है, लोगों में तनाव फैल गया। दंगे में लगभग पाँच अंग्रेज मारे गए। यहाँ तक हुआ क्या कि उसमें एक मर्सेला सिरवुड नाम की महिला थी, वह साइकिल पर जा रही थी, उसके साथ लोगों ने क्या किया, विद्रोह किया, यानी अब सॉरी अभद्र व्यवहार किया। अब ब्रिटिश सरकार और चिंतित हो गई। वह जल्द ही बहुत से सैनिकों जो है अमृतसर पंजाब में भेजने का प्रबंध किया और शांति स्थापित करने के लिए जो है जिम्मेवारी दी गई जनरल ओ डायर को। और जनरल ओ डायर से कहा गया कि आप जो है वहाँ पर शांति स्थापित कीजिए। उसने यह घोषणा जारी किया कि बिना पास का कोई भी व्यक्ति शहर से बाहर न निकले। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को उसी दिन बैसाखी का दिन था। आसपास के गांव के लोग बैसाखी मनाने के लिए jaliyawala बाग में इकट्ठा हुए। हुआ क्या कि jaliyawala बाग जो है आपको पंजाब के अमृतसर में स्थित है। स्वर्ण मंदिर से कुछ ही दूरी पर जो है jaliyawala बाग है। चूँकि बैसाखी का दिन था इसलिए मंदिर में लोग पूजा करके वहाँ से बच्चे बूढ़े अपने परिवार के साथ jaliyawala बाग में बैसाखी मनाने के लिए चल देते हैं। वहाँ पर वे जाते हैं, लेकिन वह डायर की घोषणा से अनजान रहते हैं कि डायर ने घोषणा किया था कि बिना पास के बाहर नहीं निकले, क्योंकि धर्म के साथ यह मामला जुड़ा हुआ था। उसी समय स्थानीय नेताओं ने भी इसी स्थान पर एक विरोध सभा का आयोजन किया और बैठक शांतिपूर्ण ढंग से चल रही थी, जिसमें सत्यपाल किचलू और raulat act, गांधी जी गिरफ्तारी, इस सब के बारे में जो है चर्चा हो रही थी। तब तक होता क्या है, जनरल डायर वहाँ पर पहुँचता है लगभग साढ़े पाँच बजे शाम में। अंग्रेज जनरल जो डायर है बिना किसी पूर्व सूचना या चेतावनी के भीड़ पर गोली चलाने की आज्ञा दे देती है। क्योंकि jaliyawala बाग का जो है दीवार लगभग सात फीट जो है ऊंचा था, पतला पतला सा उसमें दरवाज़ा था। लोग गोली का आवाज़ सुनते भागना चाहे, लेकिन दरवाज़ा तो चूंकि पतला था, प्रत्येक दरवाजे पर पुलिस खड़ी थी और वह गोली चला रही थी, फायर कर रही थी, इसलिए लोगों में भगदड़ मच गई, लाशें एक दूसरे के ऊपर गिरने लगी। वहाँ पर सैनिकों द्वारा लगभग 10 मिनट तक सोलह सौ पचास राउंड गोलियाँ चलाई गई। प्रति सैनिक 33 राउंड गोलियाँ थी लगभग अनुमान लगाने पर। गोली उस समय तक चलाई गई जब तक जो है सैनिकों की गोली उड़ाई नहीं, चारों तरफ चित्कार मच गया, हाहाकार मच गया, लाशों का ढेर लगने लगा। उसी jaliyawala बाग में एक कुआं भी था, बहुत लोग जान बचाने के लिए कुएं में छलांग लगाने लगे। कुछ लोग जो है एक दूसरे से लाश से नीचे दबकर मर गए। कितना भयावह वह दृश्य था। आप जो है यहाँ पर एक दीवार के माध्यम से देख सकते हैं किस तरह से जो है बुलेट का जो है निशान है। उसी आंदोलन में jaliyawala बाग हत्याकांड में ही प्रत्यक्षदर्शी एक जीवित व्यक्ति हरपुर सिंह बताते हैं कि मैं उस समय चार वर्ष का था जब अपने दादाजी के साथ गया था jaliyawala बाग घूमने। लेकिन जब दादाजी सबसे पहले मुझे लेकर भागने का प्रयास किए, चूँकि दीवार सात फुट ऊंचा था तो उन्होंने सोचा कि दीवार को तो हम फांद नहीं सकते हैं, तो मुझे बचाने के लिए हरपुर सिंह कहते हैं कि मुझे बचाने के लिए उन्होंने क्या किया कि दीवार के उस पार फेंक दिया। उन्होंने जरा भी नहीं सोचा कि इस बच्चा को मैं फेंक रहा हूँ तो क्या इसका हाथ पाँव हाथ पैर टूटेगा कि नहीं, यह बच्चा जीवित भी रहेगा कि नहीं, इसकी चिंता नहीं करते हैं। लेकिन यह जरूर सोचते हैं कि कुछ तो होगा, उस पार जाने के बाद इस गोली से रक्षा तो हो सकती है, और वे मृत्यु को प्राप्त किए। साढ़े पाँच का चूँकि समय था, लगभग रात हो गई। लोग लालटेन से दिया जलाकर अपने परिजन को ढूंढने लगे। खून की बदबू सुनकर जो है जंगली कुकुर जो कुत्ता थे लाशों के पास पहुंचने लगे। चील कौवा भी समझिए कि दूसरे दिन लाशों के ऊपर मंडराने लगा, पगड़ी लोगों का नोचने लगा। वो ऐसा वह दिन था। सरकारी रिपोर्ट तो बताती है कि लगभग तीन सौ उनासी व्यक्ति मारे गए, लेकिन शायद स्थिति इससे कहीं अधिक थी। बारह सौ लोग घायल हुए, यह सरकारी रिपोर्ट का आंकड़ा है। लेकिन ऐसे कुछ अखबार या दूसरे माध्यम से जाना जाता है कि लगभग पाँच हज़ार लोग जख्मी हुए थे। कितने लोग तो घर पे जाके मर गए। लोग डर से नहीं बता रहे थे कि हमारे रिश्तेदार जख्मी भी हुए हैं, इतना लोग जो है अंग्रेज़ों से डरे हुए थे। तो ऐसा था वह काला दिन, ऐसा था jaliyawala बाग हत्याकांड का दृश्य। आज भी साक्षी है यह दीवार उस पल की। इस भयंकर त्रासदी से जो है कठोर से कठोर मानव के हृदय दहल उठा। इस भयंकर त्रासदी ने कठोर से कठोर मानव हृदय को दहला देने वाला निहत्थे पुरुषों, औरतों, बच्चों का ऐसा हत्याकांड हुआ जिसने राष्ट्र की सोई हुई आत्मा को झकझोर डाला, राष्ट्रीय आंदोलन की दिशा ही बदल दी। ऐसा दृश्य था jaliyawala बाग हत्याकांड। ऐसे लोग कहते हैं कि उसी समय जो है एक अनाथ बच्चा उधम सिंह भी इस दृश्य को देख रहा था, शायद उस बगीचा में उपस्थित नहीं था, लेकिन उसके अंदर ज्वाला भड़क उठी, उठ रही थी। उसने जनरल ओ डायर को उन्नीस सौ चालीस ईस्वी के आसपास लंदन में जाकर, ब्रिटेन में जाकर जो है उनकी हत्या कर दी। उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में जो है उधम सिंह को फांसी दी जाती है। उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में उनकी अस्थियाँ को जो है भारत लाई जाती है। उस समय जितने भी उदारवादी थे या उग्रवादी थे, सभी जो है अंग्रेज़ों से रूठ जाते हैं। अमृतसर में विद्रोह का ज्वालामुखी का विस्फोट हो जाता है। इस हत्याकांड से दुखी होकर के, क्रोध होकर के हमारे देश के जो है रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइट की उपाधि त्याग दी। वायसराय कार्यकारिणी परिषद के सदस्य थे शंकर नायर, उन्होंने त्याग पत्र दे दिया। गांधी जी ने कैसर ए हिंद की उपाधि त्याग दी। जमुना लाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि त्याग दी। jaliyawala Bagh hatyakand में हंसराज नामक भारतीय ने जो है डायर का, सॉरी डायर लिखा है, डायर होगा यहाँ पर, ठीक है, डायर का जो है सहायता किया था। तो क्वेश्चन पूछेगा जनरल ओ डायर की सहायता किसने किया था, तो हंसराज नामक व्यक्ति ने। jaliyawala बाग कभी जली नामक व्यक्ति का जो है संपत्ति था। jaliyawala बाग हत्याकांड के जांच के लिए सरकार ने उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया, जिसे हंटर आयोग के नाम से जाना जाता है। जब ब्रिटिश सरकार के ऊपर दबाव बढ़ा तो उन्होंने इस लुका छुपी खेल को तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन अपनी कमी को कम करने के लिए, लोगों के नज़र में अपने को दिखाने के लिए जो है एक आयोग का गठन करता है ताकि वह जांच करे इस घटना के बारे में। उस जांच, उस कमेटी का जो है नाम क्या है, हंटर आयोग। हंटर आयोग ने उन्नीस सौ बीस ईस्वी में अपना रिपोर्ट देती है, जिसे गांधी जी कहते हैं कि यह पन्ने दर पन्ने का निर्लज सरकारी लीपापोती है, इसकी संज्ञा उन्होंने दिया है। जब जनरल ओ डायर से कमेटी पूछती है कि आप अपने उच्च अधिकारियों से, आप कमिश्नर से सलाह पहले क्यों नहीं किया, तो उन्होंने कहा उस समय कोई वहाँ पर कमिश्नर उपस्थित नहीं थे। फिर कहा जाता है कि आप चाहते तो, तो सभा को तितर बितर करने के लिए आसमानी फायर भी कर सकते थे, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। तो कहते हैं जनरल ओडायर कि मैंने अपने कर्तव्य का पालन किया। लोगों को अगर ऐसा करते तो फिर बाद में लोग कहते कि मैंने तो मार्शल लॉ यानी जनरल ओडायर का उल्लंघन किया, उनका कथन नहीं माना, उनके नियम को नहीं माना, वे हमारा मजाक उड़ाते। इसलिए मैंने अपने नैतिकता को, अपने कर्तव्य का निभाते हुआ इसे किया। फिर लोगों ने पूछा कि अगर आप चाहते तो जो लोग घायल हो रहे थे उन्हें इलाज के लिए आप स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध करा सकते थे, लेकिन कहता है जनरल ओडायर कि मैंने ऐसा इसलिए नहीं किया क्योंकि मैं अगर वहाँ जाता उन लोगों को सहायता करने के लिए तो वे हम पर टूट पड़ते और मेरे बुट्टी बुट्टी जो है क्या करते, वे नोच डालते। इस तरह से उन्होंने अपने गलती को स्वीकार नहीं किया, वो इसे अपना कर्तव्य समझा, अपना अभिमान समझा, अपना मान समझा और सम्मान समझा।
कांग्रेस ने भी jaliyawala Bagh hatyakand के जांच हेतु मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में एक समिति नियुक्त की, जिसके सदस्य थे मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी, सी आर दास, बदरुद्दीन तैयब जी और जयकार जी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कांग्रेस जांच समिति ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, डायर के जिसमें निंदा की और विवेकहीन उसे कहकर जो है भावावेश के कदम उठाने का आरोप लगाया। अंततः क्या किया जाता है, डायर को ड्यूटी से गलत तरीके से निभाने की दोषी पाया गया और उन्नीस सौ बीस ईस्वी में उसे पद से हटा दिया गया और उसे इंग्लैंड बुलाया गया। जब जनरल ओ डायर ब्रिटेन पहुंचता है तो वहाँ के हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने जो है डायर की प्रशंसा होती है, भाषण दिए जाते हैं, उसे ब्रिटिश साम्राज्य का सिर कहा जाता है। इसी समय पंजाब में एक और क्रांतिकारी चरण का प्रारंभ हुआ। jaliyawala Bagh hatyakand के समय ही पंजाब में चमन दीव के नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में? चमन दीव के नेतृत्व में danda fauz अस्तित्व में आया। danda fauz क्या करते थे लोग? ये लोग लाठियों और चिड़ियामार बंदूकों से लैस होकर के सड़कों पर गश्त लगाते थे, पोस्टर चिपकाते थे। यानी डंडा danda fauz के सदस्य क्या करते थे, तो लाठियाँ ले लेते थे और चिड़िया मारने वाला बंदूक ले लेते थे और उससे जो है रोड पर गश्त लगाते थे और पोस्टर चिपकाते थे। पोस्टर पर लिखा होता था, अरे हिंदू, मुसलमान और सिख भाइयों, देखिएगा यहाँ पर दोस्तों दो बार सिख लिख दिया गया, ठीक है। कहते थे, अरे हिंदू, मुसलमान, सिख भाइयों, danda fauz में शामिल होकर के अंग्रेज बंदरों के खिलाफ बहादुरी से लड़ो, यह गांधी की आज्ञा है। तो यह थी उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी की जो है महत्वपूर्ण घटना। यदि आपको अच्छा लगे, इसमें कुछ मटेरियल मिले तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के पास शेयर कीजिए। ध्यान दीजिए, यदि आप चाहते हैं कि इस पूरे वीडियो का जो है आपको PDF प्राप्त हो तो आप हमारे whatsapp group से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसको नोट कर लीजिए और टेक्स्ट बुक पढ़िए। जहाँ भी कोई परेशानी हो, कोई दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बना बता सकते हैं। Thank you.